तो welcome back to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है minimum distance between BST nodes. एक leetcode का इजी लेवल का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपके पास गिवन होगी एक रूट जो कि बाइनरी ट्री की होगी, और इसमें से आपको बताना है कि इसमें जो भी मिनिमम डिफरेंस किसी भी दो नोड्स की आप डिफरेंस कराओगे वो इस ट्री के अंदर जो मिनिमम हो उसको आपको रिटर्न करना है। तो ये था हमारे पास गिवन क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन। अगर हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल्स की, तो आप यहाँ पे फर्स्ट Example देखो। फर्स्ट Example में हमारे पास गिवन क्या है, एक फोर दे रखा है, एक सिक्स दे रखा है, ठीक है। अगर मैं इस फोर का डिफरेंस लेता हूँ, सिक्स के साथ टू आया, यहाँ पे टू के साथ लिया तो टू आया, फोर का डिफरेंस मैंने थ्री के साथ लिया तो वन आया, ठीक है। और इसके साथ फोर के साथ मैंने वन का डिफरेंस लिया, कितना आया, मिनिमम मेरे पास वन आया, ठीक है। अगर मैं टू का डिफरेंस लेता हूँ तो यहाँ से वन, यहाँ से वन, तो मिनिमम कितना हुआ वन। अगर मैं टू का सिक्स के साथ लेता हूँ कितना होगा फोर, जो कि मुझे बेटर नहीं लगा। लाइक अगर हम थ्री एंड टू का लेते तो वन, थ्री एंड टू का, थ्री एंड वन का लेते तो वन। तो it means जो भी हमारे पास मिनिमम डिफरेंस होगा वो हमारा आंसर होगा। लाइक आप फोर एंड वन का डिफरेंस देखो कितना बना वन, तो ये हमारे पास सबसे मिनिमम डिफरेंस था। लाइक आपको इस सेंस में देखना है, टू एंड थ्री को देखना है तो मिनिमम कितना बना वन, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा वन। अगर हम नेक्स्ट Example देखते हैं तो इसमें भी हमको मिनिमम डिफरेंस फाइंड आउट करना है, तो हमको क्या दिखता है जीरो एंड वन का डिफरेंस कितना हुआ वन, ठीक है। Then इसके अलावा आप देखते हो तो यहाँ पे 48 टू 49 इसमें कुछ अलग डिफरेंस होगा, वन डिफरेंस होगा, ठीक है। अगर 48 12 में देखते हो तो इसका डिफरेंस ज़्यादा है, हमारे पास मिनिमम वन मिल गया है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा वन, ठीक है। तो ये थे हमारे पास एग्जाम्पल्स जिनको हमने बात करी कि इन्होंने कैसे कर रखा है। अगर हम इसकी Solution Approach की बात करते हैं तो हमको पता है कि जो हमारा बीएसटी होता है, बीएसटी किस टाइप का होता है कि लाइक जो हमारी रूट है, ठीक है, ये रूट है, इस रूट का जो भी राइट में होता है इसके वो क्या होगा, वो इससे ग्रेटर हो सकता है, इक्वल हो सकता है, ठीक है, ये हमको पता है। एंड then जो हमारा लेफ्ट में होगा, लाइक जो रूट है इसके जितना भी लेफ्ट में होगा उसमें रूट ग्रेटर हो सकती है, इक्वल हो सकती है हमारे लेफ्ट से, ठीक है। तो ये कंडीशंस को हम फॉलो करते हैं हमारी बीएसटी के अंदर, ठीक है। और लाइक अगर हम हमारे क्वेश्चन की बात करते हैं, हमको क्या डिफरेंस फाइंड आउट करना है, तो लाइक हम इसके अंदर वन वाली नोट को लेते हैं। अगर हम वन से हम वन से फाइंड आउट करते हैं कि इसके मिनिमम मिनिमम डिफरेंस कहाँ से मिलता है, तो लाइक फर्स्ट मैंने वन से किसको टू को चेक किया, मुझे यहाँ से कितना मिला डिफरेंस वन। वन को मैंने थ्री से चेक किया, कितना डिफरेंस आया मेरे पास टू। वन को मैंने फोर से चेक किया, मेरे को डिफरेंस कितना मिलता है थ्री। और वन को मैंने सिक्स से चेक किया, कितना मिलता है फाइव, ठीक है। तो ये मुझे किससे वन से मिला, ठीक है। अगर मैं थ्री के कंपैरिजन में देखता हूँ तो मुझे डिफरेंस कहाँ से मिलता है, मुझे पहला डिफरेंस मिलता है इसके टू से वन मिला, फोर से भी मुझे वन मिला। एंड then मैं अगर सिक्स से देखता हूँ तो मुझे क्या डिफरेंस मिलता है, मुझे डिफरेंस मिलता है यहाँ पे टू का। अगर वन से देखता हूँ तो मुझे डिफरेंस मिलता है टू का, ठीक है।
और अगर अपन कोई दूसरा Example लेके देखते हैं, लाइक अपन इन केस अपन सिक्स के सिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो सिक्स का रूट कौन है, फोर, तो मैंने फोर से इसको कंपेयर किया, कितना मिलता है डिफरेंस, टू। देन टू से देखा तो मेरे को कितना मिला, फोर। अगर मैं वन से देखता हूँ तो फाइव, एंड अगर मैं थ्री से देखता हूँ तो मुझे थ्री मिला। तो इन सबको अपन देखने के बाद हमको ये चीज़ तो कंफर्म हो गई कि जो मेरे पास जो सबसे मिनिमम डिफरेंस मुझे मिल सकता है वो डिफरेंस मुझे मिल सकता है कि जो अगर मैं रूट रूट से उस रोड उस नोट का मैं डिफरेंस लूँ वो सबसे ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, लाइक अगर मैं इधर से बात करता हूँ, ये मेरी रूट बनी, ये मेरा लेफ्ट हुआ, तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो मैं वो मिनिमम होगा, और जो इधर राइट वाली नोट का जो डिफरेंस होगा वो मिनिमम होगा। ठीक है, तो ये चीज़ तो हमको कंफर्म हो गई कि हमको ये चीज़ करनी कि हमारा मिनिमम डिफरेंस हमको कैसे मिल सकता है कि हम अगर रूट से उस जो भी नेक्स्ट नोट है उसका डिफरेंस ले वो हमारे पास सबसे मिनिमम होगा as compare to other nodes के साथ हम उसका डिफरेंस निकालें। मीन्स हमको अदर नोट्स का डिफरेंस चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। ठीक है, तो अगर हम इसकी सॉल्यूशन की अप्रोच को देखते हैं कि हमारी Solution Approach किस टाइप से हो सकती है, तो सपोज़ करो कि हमारे पास ये है, ठीक है, हम इसके अंदर क्या कर लेते हैं कि हम कौन सी भी ऑर्डर में इसको ट्रेवर्स कर लेते हैं। मीन्स कि फर्स्ट हम इसमें क्या कर लेते हैं, ट्रेवर्स कर लेते हैं, कर लिया हमने ट्रेवर्स। देन उसके बाद आप ये देखो कि अगर मैं फोर पे गया, मैंने एक लिस्ट बनाई है, ठीक है, इसके अंदर फोर डाला, फिर टू पे गया, ठीक है, फिर वन पे गया, ठीक है, फिर मैं थ्री पे गया, ठीक है, देन फिर ये कंप्लीट हो गया, ये कंप्लीट हो गया, देन सिक्स आया। मैंने इस ऑर्डर में इसको ट्रेवर्स किया, ठीक है, एक लिस्ट बनाई। अब ये बताओ कि मैं इस लिस्ट के अंदर क्या कर लेता हूँ कि जो भी लिस्ट बनी इसको मैं चाहूँ तो सॉर्ट करवा दूँ, ठीक है, सॉर्ट करवा दिया। अब मेरे पास लिस्ट हो जाती है one two three four and six. अब मैं इसका क्या कर लेता हूँ, डिफरेंस निकाल लेता हूँ, ठीक है, जो भी इन दोनों इस पेयर और इस पेयर का जो डिफरेंस होगा, लाइक वन, इसका वन, इसका वन और इसका टू, ठीक है, ऐसा करके डिफरेंस आया। अब जो मिनिमम होगा उसको मेरे को रिटर्न कर देना है, ठीक है, कर दिया रिटर्न, ठीक है। तो हमारी एक Solution Approach तो कुछ ऐसी हो सकती है, ठीक है। इस Solution Approach के अंदर अगर हम इसको परफॉर्म करते हैं तो हमको बहुत सारा वर्क करना पड़ा। लाइक हमने पहले एक बार ट्रेवर्स किया, ठीक है, उसके फिर ऑर्डर को मेंटेन किया, मीन्स हमने एक लिस्ट बनाई, ठीक है, देन उस लिस्ट में हमने कंपेयर किया क्या कि जो कंपेयर किया डिफरेंस को, ठीक है, एंड देन फोर्थ स्टेप में हमने क्या किया, रिटर्न करा, ठीक है। तो क्या हम इसको थोड़े और शॉर्ट वे में कर सकते हैं? मीन्स जैसा अभी अपन ने डिस्कस करा था कि जो हमारी रूट नोट है, ये रूट नोट है, क्या ये रूट नोट हमारी इस नोट से इस नोट के बराबर हो सकती है क्या नहीं? मतलब हमको ये पता है कि ये जो नोट है हमारी टू एंड फोर वाली, इन दोनों का ही मैक्स डिफरेंस होगा as compare to other nodes in the graph, ठीक है। तो मीन्स जो भी मैं अगर ट्रेवर्स करता हूँ, लाइक मैंने एज्यूम करो कि मैंने फोर से स्टार्ट किया, ठीक है, मैं इसके लेफ्ट में गया टू के पास, फिर टू से मैं किस पे गया, वन पे गया। अब इस वन वाले पॉइंट से मैं अगर डिफरेंस देखता हूँ इसका, तो मुझे किसका, इसकी जो नोट है टू और वन का ही डिफरेंस कराने की ज़रूरत है। मुझे टू वन की को फोर से डिफरेंस कराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ये पता है कि जो अगर मैं इसका डिफरेंस फोर से कराऊँ, सिक्स से कराऊँ, तो भी मेरे पास इसका जो मिनिमम डिफरेंस है वो नहीं मिलेगा। मिनिमम डिफरेंस मेरे पास जो पॉसिबली डिफरेंस होगा वो मुझे हमेशा टू से ही मिलेगा, ठीक है। तो मैंने इस पॉइंट का डिफरेंस लिया, ठीक है, इसको मैंने लिया, देन मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ यहाँ पे आंसर करके, मैंने उसमें चेक कर लिया क्या मेरा आंसर जो भी होगा मैक्स, इन दोनों में से जो मैक्स होगा, मीन होगा, ठीक है, उसको मैं पिक कर लूँगा, ठीक है। इधर से मेरा आंसर कितना बन गया, वन बन गया, ठीक है। अगर मैं क्लीन करके इसको एक बार और समझाऊँ तो यहाँ पे देखो हमने एक वेरिएबल बनाया आंसर करके, जिसको हमने क्या रखा, इनफाइनाइट रखा, ठीक है। मैंने फोर से किसी भी ऑर्डर में ट्रेवर्स किया, लाइक मैं आया टू के पास, ठीक है, टू से मैं गया वन के पास, ठीक है। यहाँ पे मैंने वन पॉइंट पे देखा टू का, क्या इन दोनों में क्या डिफरेंस है, मतलब कितना डिफरेंस आया, यहाँ से आया मेरे पास वन। मैंने चेक किया मेरा आंसर वन और इन दोनों में से छोटा कौन सा है, तो ये बोलता है वन, तो मैंने अपडेट कर दिया वन से। देन मैं रिटर्न बैक हुआ टू के पास, टू से मैंने इसके राइट में चेक किया कौन बैठा था, थ्री बैठा था, कितना डिफरेंस बना वन। मैंने अगेन वन एंड वन को कंपेयर किया, मिनिमम कौन है, कोई भी वन हो सकता है, ठीक है, वन आंसर बना। देन ये अगेन टू के पास गया, ठीक है। देन उसके बाद ये टू किसके पास गया, फोर के पास गया। इसने बताया मेरा और तुम्हारा कितना डिफरेंस है, इसने बोला two, who is minimum, one is minimum, तो इधर वन ही अपडेट हुआ। उसके बाद फोर के पास अब कौन बचता है, राइट बचा, ठीक है, वो राइट में गया, राइट ने उसको कितना बोला, सिक्स के पास जाने के बाद टू का डिफरेंस बना, और देन रिटर्न बैक हो गया। तो लाइक अब टू वन एंड टू के अंदर कंपेयर करो कितना बचा, वन बचा, तो ठीक है। लास्ट में हमारे पास जो आंसर हुआ, हमने पूरे ट्री को ट्रेवर्स करा, देन हमारी जो वैल्यू अपडेट हुई वो कितनी थी, वन, तो वन हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को हम हमारे कोड के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, काफ़ी सिंपल वे से इम्प्लीमेंट करेंगे। तो चलिए अपन कर देते हैं इसका कोड। तो ये आ गए हम हमारी कोडिंग स्क्रीन पे। तो फर्स्ट जैसा हमने डिस्कस किया था, हमको क्या करना है, हमको इसके अंदर ट्रेवर्स करना है, ठीक है। तो लाइक मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे जो कि मेरे लिए आंसर का वर्क करेगा। तो I N T answer default value मैं इसको देता हूँ मैक्सिमम, तो इंटीजर डॉट मैक्स वैल्यू, ठीक है, इसको अपन ने क्या कर दिया, मैक्सिमम कर दिया, ठीक है। और एक और अपन इसमें ट्री नोड बनाएंगे कि लाइक जो हमारे लिए कंपेयर करे, ठीक है। तो फर्स्ट लाइक यहाँ पे अपन एक ट्री नोड बना देते हैं, ठीक है, ट्री नोड जो कि हमारा होगा पेरेंट, ठीक है। डिफ़ॉल्ट अगर हमारी रूट ये है तो रूट का तो कोई पेरेंट है नहीं, तो इनिशियली क्या होगा, ये होगा हमारा पास नल, ठीक है। अब तो फर्स्ट में हमको क्या करना है, हमारे पास जो गिवन रूट है उस रूट के हमको किसके लेफ्ट वाली साइड में देखना है कि क्या क्या उधर क्या मीन, क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो फर्स्ट हम यहाँ पे चेक लगाते हैं। तो लाइक अगर हम इन ऑर्डर की बात करते हैं तो हमारा इन ऑर्डर क्या चलता है, पहले हम लेफ्ट में जाते हैं, देन फिर रूट को चेक करते हैं, फिर उसके बाद हम राइट में जाते हैं, ठीक है। तो उसी टाइप से अपन इधर कुछ करेंगे।
तो लाइक मैंने यहाँ पे पहले चेक करता हूँ कि इफ़ अगर मेरी जो रूट डॉट लेफ्ट अगर left does not equal to null है तो उस केस में मैं वापस इस फंक्शन को कॉल कर दूँगा, ठीक है। इस फंक्शन को कॉल कर देंगे, इसमें अब क्या जाएगी, रूट डॉट हमारी जाएगी इसमें लेफ्ट, ठीक है, चली गई। हम लास्ट नोड पे पहुंच गए। लास्ट नोड पे पहुंचने के बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या हमारा प्रीवियस, ठीक है, इफ़ अगर हमारा जो पेरेंट है, ठीक है, parent does not equal to null है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, हमारे आंसर को अपडेट करेंगे, ठीक है। तो answer is equal to math dot mean answer, ठीक है, और आंसर के बाद हमारा क्या होगा, जो हमारी रूट है रूट डॉट वैल्यू वैसे हम माइनस कर देंगे हमारी पेरेंट वाली वैल्यू को, ठीक है, पेरेंट डॉट वैल्यू को। ये तो कर दिया हमने, हमारे आंसर को अपडेट कर दिया, ठीक है। अब हमारा क्या होगा, अगर ये नेक्स्ट स्टेप में अगर इसके पास चाइल्ड है तो उस केस में जो पेरेंट होगा वो क्या हो जाएगा, हमारा रूट, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो पेरेंट है उसको हम रूट बना देते हैं, पेरेंट इक्वल टू रूट, ठीक है, हो गया। इसके बाद हम किस में जाएंगे, हम जाएंगे हमारे राइट में। तो इफ कंडीशन लगाई हमने रूट डॉट राइट अगर does not equal to null है तो उस केस में क्या करना है, उस केस में आप अगेन इस फंक्शन को कॉल करना है। तो इसमें हमारी जो रूट होगी वो क्या हो जाएगी, रूट डॉट राइट, तो रूट डॉट राइट, ठीक है, ये हो गया हमारा कोड। देन आखिरी में हम कर देंगे रिटर्न हमारे आंसर को। तो यहाँ से हमारा कोड कंप्लीट हो चुका है। देन रन करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हमारे दोनों केस सक्सेसफुल रन हो गए, तो कर दीजिए हैं इसको सबमिट। तो हमारा कोड भी सक्सेसफुल सबमिट भी हो गया है, ठीक है। तो अगर हम इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें लाइक, तो वो क्या निकलेगी, तो हैज़ वी नो, हम जैसा जानते हैं कि लाइक हमको कोई भी ऑर्डर को हम फॉलो करते हैं तो जितनी हमारे पास नोट्स होती है, इन केस हमारे पास इस रूट के अंदर कितनी नोट्स होगी, हमारे पास इस रूट के अंदर होगी एन नोट्स होगी। तो मीन्स जो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो कितनी हो जाएगी, हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी इसके अंदर ओ एन करके, ठीक है। एंड अगर हम बात करते हैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी का, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमारा जो ट्री होता है ए, ठीक है, इसके अंदर बी एंड सी, ठीक है। जितनी हमने ए फर्स्ट इस इस स्टेप को चेक करते हैं, देन हम इस सेकेंड वाली स्टेप को चेक करते हैं। तो मीन्स जितना हमारा स्टेक के अंदर जाएगा, तो स्टेक के अंदर कैसा जा रहा है, फर्स्ट ये जाएगा, फिर सेकंड में ये जाएगा, ऐसे करके जाता जाएगा, ठीक है। तो हमारी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो कितनी होगी, वो होगी हमारी ओ एच, ठीक है। मीन्स ओ एच मीन्स कि इसकी हाइट, जो हमारी ट्री की हाइट होगी वो हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी, और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी जो कि होगी हमारी ओ एन, ठीक है। तो ये था हमारा आज का सॉल्यूशन। अगर आपको हमारा ये सॉल्यूशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।